ठीक है, तो ध्यान देते हैं स्त्री जनन अंग के बारे में। स्त्री जनन अंग क्या है? देखिए ये जो है हमारा इंटरनल फिगर है, एक्सटर्नल नहीं है, इंटरनल है। ठीक है, इसको बोलते हैं योनि, योनि का मुख्य द्वार। ठीक है, अब सबसे पहले देखते हैं स्त्री जनन अंग में कौन कौन से अंग होते हैं। तो फर्स्ट जो है दो अंडाशय, यानी ये, ये वाले भाग को अंडाशय बोलते हैं। ठीक है, दो अंडवाहिनी, अंडवाहिनी इसको बोलते हैं जिससे अंडा का अनुचरण होता है। अंडा जो है एक स्थान से दूसरे स्थान यानी आगे की तरफ ये बढ़ता है ऐसे। ठीक है, इसको बोलते हैं अंडवाहिनी या फिलिपियन ट्यूब, फिलिपियन ट्यूब। ठीक है, उसके बाद होता है एक गर्भाशय, गर्भाशय इसको बोलते हैं, समझ गए, इसको बोलते हैं गर्भाशय, गर्भाशय अंग्रेजी में यूटेरस। योनि, योनि हमारा ये हो गया। उसके बाद बाह्य ज्ञान इंद्रिया, बाह्य ज्ञान इंद्रिया मतलब जो जब भी हम संभोग की क्रिया शुरू करने वाले होते हैं तो हमारी ज्ञान इंद्रिया जो है, हमारे ज्ञान इंद्रिया में उतना मिक्स कर ले, ठीक है, तो इसमें जो है योनि, योनि वाले द्वार ये है जिसके द्वारा जो हम लोग संभोग करते हैं। ठीक है, उसके बाद बाह्य ज्ञान इंद्रिया, बाह्य ज्ञान इंद्रिया किसे कहते हैं? तो इस जो संभोग के दौरान हमारे मन में जो फीलिंग होती है, जो उत्तेजना होता है, ठीक है, उसको बोलते हैं बाह्य ज्ञान इंद्रिया। जनन ग्रंथि, जनन ग्रंथि यानी जिस ग्रंथि के द्वारा जो है जनन होता है। ग्रंथि का काम क्या है, ग्रंथि का क्या कार्य है, लिक्विड जो इसमें फ्लो होता है। और स्तन ग्रंथि है, स्तन यानी दुग्ध स्रावण ग्रंथि है जिससे दुग्ध उत्पादन होता है। ठीक है, अब इसके कार्य समझते हैं कैसे कैसे होता है। सबसे पहले जो है हम लोग संभोग के दौरान, मिलन के दौरान जब हस्बैंड और वाइफ मिलते हैं तो इसमें क्या होता है, इसके द्वारा, इसको बोलेंगे योनि, इस रास्ते के द्वारा जो है सीसन, सीसन जो है इस रास्ते के द्वारा प्रवेश करता है और इसमें एक घर्षण होता है। ठीक है, घर्षण होने के कारण जो है सीसन के द्वारा स्पर्म यानी शुक्राणु स्रावित होता है और शुक्राणु स्रावित होकर के इसी रास्ते यहां पे आता है और यहां पहले से अंडा बने होते हैं। ठीक है, यहां पे अंडा बने होते हैं, ठीक है, लेकिन एक चीज ध्यान रखिएगा, अंडा जो है दोनों अंडाशय में एक साथ नहीं बनता है। मान लीजिए इस मंथ, इस महीना इस वाले भाग में बना, लेफ्ट साइड में बना, ठीक है, तो अगले महीना में इस राइट साइड में बनेगा, समझ गए। और यही जब शुक्राणु से नहीं मिलता है, अंडा जो है शुक्राणु से नहीं मिलता है, तो क्या हो जाता है, एक लिमिटेड टाइम के बाद जो है ये अंडा जो है खराब हो जाता है, नष्ट हो जाता है। तो वही खराब जो है अंडा हो जाने के बाद यूँ ही बाहर निकल आता है इसी के रास्ते, इसको बोलते हैं हम लोग मेंस्ट्रुएशन साइकिल यानी पीरियड। हिंदी में क्या बोलते हैं, महीना, मासिक चक्र, महीना, ठीक है। तो वही खराब होकर के जो निकल जाता है, ये जो है कुंवारी लड़कियाँ जो होती है उनके द्वारा होता है। और जो जिनकी शादी हो गई होती है वो संभोग के दौरान क्या होता है, उनके अंडाशय से शुक्राणु जो है मिल जाते हैं, मिलने के बाद अपना निषेचन की क्रिया कर लेते हैं, और निषेचन क्रिया करने के बाद फिर जो है अपना यूटेरस में यहाँ पे आ जाते हैं। इतना समझ में आ गया? अब प्रश्न है, क्वेश्चन, बीच बीच में क्वेश्चन पे भी ध्यान दीजिए। प्रश्न ये आता है कि अंडा और शुक्राणु, अंडाणु और शुक्राणु कहाँ मिलते हैं? अंडाशय में, गर्भाशय में? नहीं, फिलिपियन ट्यूब में। ये फिलिपियन ट्यूब है, इसी ट्यूब में मिलते हैं। समझ में आ गया? शुक्राणु और अंडाणु कहाँ मिलते हैं? फिलिपियन ट्यूब में। उसके बाद जो है, मान लीजिए दो चार बच्चे के बाद नसबंदी होती है औरतों की ज्यादातर, तो उसमें क्या किया जाता है नसबंदी में, ये भी समझ लीजिए, इसको काट दिया जाएगा, ठीक है, और इसको काट करके यहाँ पे बाँध दिया जाएगा, और इसको यहाँ पर भी बाँध दिया जाएगा, इसको भी काट करके यूँ यूँ क्लोज कर दिया गया, ठीक है। ये दोनों क्लोज करेंगे तो जो अंडा बनेगा वो शुक्राणु से मिल नहीं पाएगा, तो ये क्या होगा, वो अपने टाइम पीरियड के बाद जो है वो खराब हो जाएगा, खराब होकर के इसी रास्ते बाहर निकल जाएगा।
संभव होगा पर वो नहीं होगा।
संभोग होने के बाद भी जो है भ्रूण का निर्माण नहीं होगा, ठीक है। इसको बोलते हैं हम लोग नसबंदी। अब ये कई तरीका से होता है, काट कर पलट भी दिया जाता है, ये अब डॉक्टर के ऊपर डिपेंड करता है कि कैसे कैसे किया जाता है, लेकिन फिलिपियन ट्यूब में ही इसका कटिंग होता है और कहीं नहीं कुछ होता है, ठीक है। अब सेकंड चीज, कभी-कभी ऐसे सुने होंगे आप लोग कि किसी किसी स्त्री को बच्चा नहीं होता है, जो गाँव में आमतौर पे बांझ बाझिन कहते हैं, तो बच्चा नहीं होता। बच्चा क्यों नहीं होता है, इसके दो केसेस हो सकते हैं। केसेस तो बहुत सारे हो सकते हैं, लेकिन हम लोग दो ही केसेस पे ज्यादा ध्यान देंगे। सबसे पहले अगर वो औरत ज्यादा मोटी होगी तो उनके अंदर जो होगा चर्बी ज्यादा मात्रा में होगा, और चर्बी ज्यादा मात्रा में होगा तो क्या होगा, ये फैलोपियन ट्यूब में जो है चर्बी भर जाएगा, यूँ यूँ ये सब भर जाएगा, ठीक है, ये दोनों साइड भर जाएगा। अब अंडा बनेगा और डिस्ट्रॉय होकर बाहर निकल जाएगा, शुक्राणु से मिलेगा नहीं। और जब तक अंडाणु शुक्राणु आपस में मिलेंगे नहीं तब तक भ्रूण का नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो भ्रूण नहीं बनेगा। भ्रूण किसे कहते हैं? बच्चा को बोलते हैं। कब तक? जब तक पेट के गर्भ में, गर्भ में जब तक बच्चा मतलब है उसको भ्रूण बोलेंगे। बच्चा जैसे बाहर निकल गया उसको बच्चा बोलेंगे, जब तक पेट में है उसको भ्रूण बोलेंगे। समझ गए? चाहे वो एक महीना का हो, छह महीना का हो या नौ महीना का हो, जब तक पेट में है तो उसे भ्रूण बोलेंगे, और यूँ ही बाहर निकल गया इसे क्या बोलेंगे? बच्चा बोलेंगे। इतना चीज समझ गए? किस केसेस में? दूसरा केसेस ये होता है कि अंडा का निर्माण ही नहीं होता है। अंडा अगर बनेगा नहीं, ठीक है, अगर पीरियड आएगा नहीं, शायद सौ में एक दो परसेंट आपको देखने को मिलेगा जो शायद किसी लड़की में जो है अंडा के निर्माण यानी उसका मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो होता है, माहवारी, ठीक है, ये नहीं आता है। तो उस जिस लड़की को माहवारी नहीं आता है उस लड़की को बच्चा नहीं हो सकता, ठीक है।
ज़्यादातर स्पोर्ट्स औरत को नहीं आता है।
और देखिए ज्यादातर स्पोर्ट्स औरत को बहुत कम ही आता है, तो उनके लिए भी बहुत सारे फॉर्मूला हैं।
बहुत कम आता है।
टेस्टी ट्यूब के द्वारा जो है, टेस्टी ट्यूब आप लोग को बताए हैं, फिर बता भी देंगे। टेस्टी ट्यूब के बारे में आप लोग जानते हैं, उसके द्वारा भी हो जाता है। जैसे उनका अंडाणु ले लिए और उनका शुक्राणु ले लिए, दोनों का फर्टिलाइज करा के किसी और का औरत डलवा दिए, समझ गए ना। अब वो जो है पाल पोस के बड़ा करेगी, लेकिन सरकार इसका विरोध करती है, हमारी सरकार विरोध करती है। मान लीजिए कि हम टेस्टी ट्यूब परखनली या जो है किसी और के द्वारा हम बच्चे का जो है जन्म करवा रहे हैं, और बच्चा जो है रेयर केस लंगड़ा हो जाए, लुल्ला हो जाए, और वो बाद में बोलेंगे नहीं नहीं हमें ये बच्चा नहीं चाहिए, तो ये शरीर से अपंग हो गया, तो वो बच्चा लेके कहाँ जाएगी, वो कहाँ से उसे उसका खर्चा वर्चा चलाएगी, समझ रहे हैं ना। इसलिए सरकार जो है इसका विरोध करती है, ठीक है। अब जो है ये समझिए, ये योनि द्वार जब बच्चा जो है बाहर निकलता है गर्भाशय से, ठीक है, तो एक बार बच्चे के जन्म देने में माँ को बहुत पीड़ा होता है। ये जहां निकलता है तो इसमें हल्का सा क्रैक होता है, योनि के मुख पे हल्का सा क्रैक होता है। जब बच्चा आसानी से नहीं निकल सकता है, ठीक है, तो वहां पे हल्का सा हम लोग चीरा मारते हैं, डॉक्टर जो है चीरा मारते हैं। चीरा मारने के बाद जो है स्पेस बड़ा हो जाता है, लार्ज साइज होता है, तो बच्चा आसानी से निकल जाता है, जिसको छोटा ऑपरेशन भी कहते हैं अपने यहाँ जो होता है। और एक बड़ा ऑपरेशन यानी जो योनि के द्वारा जो नहीं निकलता है, ठीक है, और डायरेक्ट सीजर के द्वारा निकलता है, ठीक है। और रेयर केस में कब होता है सीजर, कब किया जाता है? जब जो है यूटेरस के अंदर जो लिक्विड होता है उसकी मात्रा कम हो, ठीक है, उसकी मात्रा कम हो, तो इस केस में जो है सीजर के द्वारा निकाला जाता है। समझ गए? अब एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन आते हैं कि स्त्री जनन अंग में कौन कौन से अंग होते हैं, तो आप ये नाम लिख दीजिएगा, दो गो अंडाशय, एक दो, दोनों एक साथ अंडाशय का निर्माण नहीं करता है, एक मंथ ये तो एक मंथ ये। इसको फंडस बोलते हैं, इसको गर्भाशय गुहा बोलते हैं, अंडाशय। यहाँ पे उंगली नुमा संरचना होता है जो दोनों उंगली के समान ही अंडाशय के पोटली को पकड़े हुए रहता है, ठीक है। और ये जो है गर्भाशय का शेप याद रखिएगा, गर्भाशय का शेप जो होता है, गर्भाशय का आकार, आकार जो होता है नाशपाती के आकार का होता है, नाशपाती के आकार का होता है। हाँ, ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन में आते हैं ये। गर्भाशय का आकार जो है नाशपाती के आकार का होता है। यहाँ पे एक झिल्ली होती है, झिल्ली समझते हैं ना? नहीं समझते हैं? अरे जिसको हम लोग सुने होंगे सील समझते हैं, सील टूटल, वही झिल्ली टाइप का होता है। जब ये मैथुन के दौरान, अब मैथुन जो होते हैं दो टाइप्स के होते हैं, एक तो हस्त मैथुन जो हाथ के द्वारा करते हैं, और एक जो योनि के द्वारा मैथुन होता है। तो हस्त मैथुन जो है बहुत खराब लक्षण है, हस्त मैथुन समझ रहे हैं ना? हाँ, तो ये जो बहुत खराब लक्षण है, तो इसके द्वारा होता है, तो ये झिल्ली फट जाता है, जो कुछ मात्रा में ब्लीडिंग होता है। तो पुराने जमाने में जो है बिस्तर, जब शादी हो जाता है तो बिस्तर लोग चेक करते थे। किस लिए चेक करते थे? हो सकता है कि पहले से इसका गिरल तो ना है, मतलब कि समझ रहे हैं ना, तो इसलिए चेक करते हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, जब बच्चे बड़े होते हैं ना और खेलते कूदते हैं तो धीरे धीरे ये छिल्ली फट जाती है। बहुत सारे साइकिल चलाने लगे बच्चियां और ये होती है, ये फट जाते हैं, तो इससे कोई विशेष आपका अर्थ नहीं बनता है। और हम उम्मीद करते हैं कि आगे आप लोग भी ज्यादा ऐसा नखरा उखरा मत उठेगा ना तो हड्डी पसली तोड़ दिया जाएगा, ठीक है ना। तो ये ग्रीवा नाल हो गया जो नली टाइप का होता है, इसकी लंबाई होती है पांच, छह से सात सेंटीमीटर करीब इसकी लंबाई होती है, इसीलिए इसको बोलते हैं नारी, ठीक है। इतना समझ गए? चलिए आगे देखते हैं।